नमस्कार दोस्तों, एक बार फिर से आपका बहुत बहुत स्वागत है सभी केंद्रीय कर्मचारियों और पेंशन भोगियों के एकमात्र भरोसेमंद YouTube channel government employees welfare की नई और फ्रेश वीडियो में। DA DR महंगाई भत्ता पर सबसे बड़ी खबर, वित्त मंत्रालय पहुंची रिपोर्ट, महंगाई भत्ते में 28 फीसदी की बढ़ोतरी जनवरी 2021 से। जी हां दोस्तों, हमारे लगभग एक करोड़ केंद्रीय कर्मचारियों और पेंशन भोगियों के लिए महंगाई भत्ते को लेकर जनवरी 2021 से 28 फीसदी बढ़ोतरी को लेकर एक बड़ी और महत्वपूर्ण खबर निकल के सामने आ रही है। तो चलिए इस वीडियो के माध्यम से जानते हैं कि आखिर महंगाई भत्ते को लेकर क्या बड़ी अपडेट निकल के सामने आई है। इससे पहले अगर आप हमारे चैनल पर पहली बार विजिट कर रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को जरूर दबा दें ताकि आने वाली हर छोटी से बड़ी खबर आपको हमेशा मिलती रहेगी। तो जैसा कि दोस्तों आप अपनी स्क्रीन पर देख सकते हैं, confederation of central government employees and workers की तरफ से ग्यारह जनवरी 2021 को माननीय निर्मला सीतारमण फाइनेंस मिनिस्टर को ये लेटर लिखा गया है। वर्तमान स्थिति को ध्यान में रखकर महंगाई भत्ता एक करोड़ केंद्रीय कर्मचारियों और पेंशन भोगियों को महंगाई भत्ता बहाल करने के संदर्भ में ये लेटर वित्त मंत्रालय को भेजा गया है। बताया गया है कि एक आदेश के माध्यम से वित्त मंत्रालय ने सभी केंद्रीय कर्मचारियों और पेंशन भोगियों के महंगाई भत्ते को रोक दिया था कोरोना वायरस के बढ़ते प्रकोप को देखते हुए। लेकिन दोस्तों अब केंद्रीय कर्मचारी और पेंशन भोगियों के सबसे बड़े संगठन confederation of central government employees and workers की तरफ से वित्त मंत्रालय को इस लेटर के माध्यम से कहा गया है कि अब कोरोना की स्थिति भी नियंत्रण में है, जीएसटी कलेक्शन में भी सरकार को काफ़ी रिकॉर्ड बढ़ोतरी देखने को मिली है। जैसा कि इस टेबल में आप देख सकते हैं, मार्च से लेकर दिसंबर 2020 तक का जीएसटी कलेक्शन में रिकॉर्ड बढ़ोतरी आप अपने स्क्रीन पे देख सकते हैं। सरकार ने जो महंगाई भत्ते पर जुलाई 2021 तक जो रोक लगाई थी, जहां से रोक लगी है वहां से लेकर जुलाई 2021 तक का जितना भी आपका जो महंगाई भत्ता बनेगा वो आपको दिया जाएगा, ऐसा सरकार ने उस आदेश में कहा था। इस लेटर के माध्यम से अब कहा गया है कि हमारे सभी केंद्रीय कर्मचारी और पेंशन भोगियों के महंगाई भत्ते में रोक लगाने के बाद अब तक महंगाई भत्ते में लगभग 28% की बढ़ोतरी जनवरी 2021 तक हो गई है। तो दोस्तों अब वित्त मंत्रालय को ये रिक्वेस्ट किया गया है कि अब कोरोना की स्थिति भी नियंत्रण में है, वैक्सीनेशन भी शुरू होने वाला है और जीएसटी कलेक्शन भी सरकार जो जीएसटी कलेक्शन है वो भी रिकॉर्ड स्तर पर पहुंच गया है। तो ऐसे में निवेदन है कि हमारे सभी केंद्रीय कर्मचारियों और पेंशन भोगियों के महंगाई भत्ते को अभी बहाल कर देना चाहिए। इन्होंने ये भी कहा है कि महंगाई भत्ता रोकने से उन केंद्रीय कर्मचारियों पर भी असर पड़ रहा है जो 1 जनवरी 2020 या इसके बाद रिटायर हो चुके हैं, उनकी पेंशन कम फिक्स हो रही है, ग्रेजुटी का कम लाभ मिल रहा है और टर्मिनल बेनिफिट भी कम मिल रहे हैं। यहाँ पे अंत में कहा गया कि कोविड नाइन्टीन की स्थिति भी अब नियंत्रण में है, देश की आर्थिक स्थिति में भी काफ़ी सुधार हुआ है, इसलिए हमारे केंद्रीय कर्मचारियों और पेंशन भोगियों के जो महंगाई भत्ता है जो जनवरी 2021 से 28 फ़ीसदी लगभग तय हो चुका है, उसको जल्दी से जल्दी रिलीज़ किया जाए। तो दोस्तों, अगर आप भी चाहते हैं कि जल्दी से जल्दी हमारे सभी केंद्रीय कर्मचारी और पेंशन भोगियों के महंगाई भत्ते को बहाल किया जाए तो इस वीडियो को लाइक कीजिए और ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक इस वीडियो को शेयर ज़रूर कीजिए। तो ये थी महंगाई भत्ते के संदर्भ में एक लेटेस्ट खबर। वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए। इसी के साथ जय हिंद, जय भारत।